एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे प्यारे दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मेरे प्यारे दोस्त, अगर आप MA1st year में हैं और आपने Shikshashastra ले रखा है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि वीडियो में जो है काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है और वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी होने वाला है। ठीक है, इंपॉर्टेंट इसलिए होने वाला है मेरे प्यारे दोस्त क्योंकि हम बात करने वाले हैं Shikshashastra के पेपर नंबर 1 के बारे में, जिसका नाम है शिक्षा के दार्शनिक आधार। ठीक है, उसके ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं। ये आज आपकी 16 नंबर की क्लास होने वाली है। अगर आपने इसके पहले की 15 क्लासें प्लस एक सिलेबस का वीडियो नहीं देखा है तो उन सारी चीज़ों की एक प्लेलिस्ट बनी हुई है चैनल पे, वहाँ पे आप जाके उनसे देख सकते हैं, उनसे लाभान्वित भी हो सकते हैं। ठीक है, <clears throat> चलिए बात करते हैं आज का जो प्रश्न आपका होने वाला है। आज का प्रश्न आपसे पूछा गया है कि अरविंद घोष के शिक्षा दर्शन की प्रासंगिकता के, प्रासंगिकता पर अपने विचार क्या करने हैं, व्यक्त करने हैं। या प्रश्न को और घुमा के पूछना चाहे तो निम्नलिखित बिंदुओं पर श्री अरविंद घोष के विचार का, विचारों का क्या करना है, आपको उल्लेख करना है। पहला यहाँ पे कौन सा, ये बताना है कि उनका शिक्षा दर्शन कैसा रहा है, शिक्षा का अर्थ उन्होंने क्या बताया, शिक्षा के उद्देश्यों के बारे में उन्होंने क्या चर्चा की है, पाठ्यक्रम उन्होंने क्या बताया है और शिक्षण विधियाँ कैसी होनी चाहिए, इसके ऊपर उन्होंने क्या कहा है। ठीक है, तो हम पहले बात करेंगे अरविंद जी की जो शिक्षा दर्शन रहा है उसके ऊपर। ठीक है, तो अरविंद जी का शिक्षा दर्शन आपको यहाँ पे डालना होगा, लिखना होगा कि अरविंद का शिक्षा दर्शन आध्यात्मिक संसाधन, अ, साधना, क्या मेरे प्यारे दोस्त, आध्यात्मिक साधना, ब्रह्मचर्य और योग पर आधारित है। ठीक है, बात करते हैं उनका विश्वास है कि इस प्रकार की शिक्षा से मानव का पूर्ण विकास किया जा सकता है। ठीक है, अरविंद जी के अनुसार देखें तो उन्होंने लिखा है कि प्रगतिशील आत्मा को अपने भीतर निहित तत्वों को सहायता देना ही क्या कहलाती है, आपकी शिक्षा कहलाती है। ठीक है, आगे आपके अरविंद जी फिर कहते हैं, वो कहते हैं कि सच्ची और वास्तविक शिक्षा वही है। क्या बताते हैं मेरे प्यारे दोस्त, सच्ची और वास्तविक शिक्षा वही है जो मानव की अंतर्निहित, मतलब मानव के अंदर जो पाई जाती हैं समझ शक्तियों को इस प्रकार विकसित करती है कि वह उनसे पूर्ण रूप से लाभान्वित होता है, वही क्या कहलाती है, आपकी सच्ची और वास्तविक शिक्षा कहलाती है। ठीक है, बात करते हैं अरविंद के अनुसार, तो अरविंद जी ने कहा है कि अंतःकरण या मानस शिक्षा का मुख्य अंग है। ठीक है, उन्होंने अंतःकरण के चार, अं-, अंतःकरण के चार स्तर बताए हैं। पहला चित्त बताया है, दूसरा मनस बताया है, तीसरा बुद्धि या फिर चौथा आप यहाँ पे ज्ञान कह सकते हैं। ठीक है, बात करें उनके मतानुसार मानव को इन शक्तियों के क्रमिक विकास होता है, मतलब कह रहे हैं कि उनके अनुसार देखें उनका जो मत है वो कहते हैं कि जो मानव के अंदर होते हैं इन चीज़ों का एक क्रम में विकास होता है। ठीक है, मानव के अंदर। बात करते हैं कि अतः शिक्षा ऐसी होनी चाहिए कि वह इन शक्तियों को विकसित कर सके। ठीक है, मतलब कहते हैं शिक्षा एजुकेशन कुछ इस प्रकार से होनी चाहिए कि जो इन सभी प्रकार की क्या करे मेरे प्यारे दोस्त, इन सभी प्रकार की शक्तियों को डेवलप कर सके। केवल ज्ञान की प्राप्ति ही शिक्षा नहीं है। ठीक है, कहते हैं केवल ज्ञान की प्राप्ति ही क्या है, शिक्षा नहीं है। सच्ची शिक्षा वही है जिससे, अ, जिसमें मानव का पूर्ण विकास करने में की, अ, क्षमता हो। मतलब कहते हैं कि सच्ची शिक्षा वही हो जाएगी जिसमें क्या हो, मानव का पूरा विकास करने की क्षमता हो, वही क्या कहलाती है, आपकी सच्ची शिक्षा कहलाती है। ठीक है, आगे हम बात करते हैं अरविंद ने अपनी शिक्षा के अपनी शिक्षा में किसी ऐसे की अपेक्षा नहीं की है। मतलब कह रहे हैं कि अरविंद जी ने जो उन्होंने जिस शिक्षा के बारे में बात की है उसमें किसी ऐसे विषय की अपेक्षा नहीं की जिसमें शैक्षिक अभिव्यक्ति और जीवन की क्रियाशीलता के गुण मौजूद थे, ठीक है। यही कारण है कि उनकी शिक्षा में राजनीति, समाज, ठीक है, व्यापार, साहित्य, कवि, कला वस्तु और मूर्ति कला को उचित स्थान दिया गया है, ठीक है। आगे लिखते हैं, उनका एकमात्र उद्देश्य था कि इन सभी विषयों में जीवन का नया संचार, क्या मेरे प्यारे दोस्त, जीवन का नया संचार करके उनको एक नया रूप देना, ठीक है। आगे लिखते हैं, वे इनको इतना अधिक विकसित कर देना चाहते थे कि जिन इनके माध्यम से श्रेष्ठ मानवता और आत्मा की पूर्णता पर प्रकाश बिल्कुल स्पष्ट रूप से देखा जा सके, ठीक है। और आगे लिखते हैं, इस प्रकार उनकी शिक्षा का चरम लक्ष्य संपूर्ण मानव जाति का सर्वांगीण विकास करके आध्यात्मिक आधार, क्या मैं प्यारे दोस्त, आध्यात्मिक आधार पर विश्व के समस्त राष्ट्रों की स्थापना करना था, ठीक है। आगे लिखते हैं, यहाँ पे आपको हेडिंग डालना होगा, शिक्षा दर्शन के आधारभूत सिद्धांत, ठीक है। उन्होंने शिक्षा दर्शन के कुछ आधारभूत सिद्धांत भी बताए हैं। तो अरविंद के शिक्षा दर्शन के आधारभूत सिद्धांत निम्नलिखित हैं। पहला सिद्धांत उन्होंने बताया है कि शिक्षा का माध्यम मातृभाषा और शिक्षा का केंद्र बालक होना चाहिए। मतलब कह रहे हैं कि आपको बालक वहाँ पे मेन मान के चलेंगे और जो पढ़ाने के लिए लैंग्वेज यूज की जाएगी वो क्या होगी, मातृभाषा होगी, जो वहाँ की लैंग्वेज होगी वही क्या की जाएगी, यूज की जाएगी पढ़ने में भी, ठीक है। आगे लिखते हैं कि शिक्षा का मुख्य आधार क्या होना चाहिए, ब्रह्मचर्य होना चाहिए, ठीक है। और शिक्षा का, शिक्षा के विषय रोचक होने चाहिए, कैसे होने चाहिए, इंटरेस्टेड होने चाहिए, ठीक है। आगे लिखते हैं तीसरा नंबर की बालक, तीसरा सिद्धांत ये बताते हैं कि शिक्षा बालक की मनोवृत्तियों और मनोवैज्ञानिक परिस्थितियों के अनुकूल होनी चाहिए, ठीक है। मतलब बताते हैं जो शिक्षा है वो बालक की मनोवृत्ति, मतलब उसको मन, मन, उसके मन को भाए और उसकी जो मनोवैज्ञानिक परिस्थितियां हैं उसके अनुकूल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि मनो, मनोवैज्ञानिक परिस्थिति अलग है और उसकी शिक्षा जो है वो अलग टाइप से दी जा रही है। चौथी, चौथा सिद्धांत बताते हैं कि शिक्षा में धर्म को स्थान देना चाहिए क्योंकि ऐसा ना करने से भ्रष्टाचार को प्रोत्साहन मिलता है, ठीक है। आगे पांचवा सिद्धांत बताते हैं कि शिक्षा को व्यक्ति में निहित समस्त ज्ञान का उद्घाटन करना चाहिए, ठीक है। क्या करना चाहिए, उद्घाटन करना चाहिए। छठा नंबर बताते हैं कि शिक्षा को बालक का शारीरिक, मानसिक, चरित्रिक, आध्यात्मिक और संवेगात्मक विकास करके उसे पूर्ण मानव बनाना चाहिए। ये आपका छठा सिद्धांत हो जाता है। सातवां सिद्धांत हो जाता है शिक्षा को बालक की नैतिकता का विकास करना चाहिए। कैसा करना चाहिए, शिक्षा को बालक की नैतिकता जो होती है उसको भी क्या करना चाहिए, डेवलप करना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं आठवें नंबर के बारे में। तो आठवां नंबर सिद्धांत बताया गया है कि शिक्षा को व्यक्ति में निहित समस्त शक्तियों का इस, इस प्रकार विकसित करना चाहिए कि वह उनसे पूर्ण रूप से लाभान्वित हो, ठीक है। नौवां नंबर बताते हैं कि शिक्षा को चेतना का विकास, संस्कार और रूपांतरण करना चाहिए क्योंकि चेतना ही परंपरा और सृष्टि का आधारभूत सत्य है, ठीक है। दसवां नंबर सिद्धांत बताते हैं कि शिक्षा को बालक का मित्र और पथ प्रदर्शक होना चाहिए और उसे बालक की शारीरिक बुद्धि, क्या मैंने कहा दोस्त, शारीरिक शुद्धि की ओर विशेष ध्यान देना चाहिए, ठीक है। आगे बात करते हैं शिक्षा के अर्थ के बारे में। तो अरविंद जी ने जो है शिक्षा का अर्थ के प्रति नया दृष्टिकोण है, ठीक है। अरविंद जी का जो है शिक्षा के प्रति जो शिक्षा के प्रति उनका जो है कुछ नया दृष्टिकोण आपको देखने को मिलेगा। उन्होंने घोषित किया है, क्या किया है कि सूचनाओं का संग्रह मात्र शिक्षा नहीं है। मतलब कह रहे हैं किसी चीज़ को आप अपने दिमाग में किसी सूचना के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं तो वही शिक्षा नहीं कहलाती है। सूचनाएँ ज्ञान की नींव नहीं हो सकती हैं, ये अधिक से अधिक वह सामग्री हो सकती हैं जिसके द्वारा जानने वाला अपने ज्ञान की वृद्धि कर सकता है, ठीक है, अथवा वह बिंदु है जहाँ से ज्ञान प्रारंभ किया जाए, ठीक है। नई खोजों को निकालना आ, निकालना शुरू किया जाए, ठीक है, मतलब कह रहे हैं नई नई खोजों को निकालना शुरू किया जाए। वह शिक्षा जो अपने ज्ञान देने, क्या मेरे प्यारे दोस्त, अपने को ज्ञान देने तक सीमित रहती है, शिक्षा नहीं है। मतलब कह रहे हैं कि वह शिक्षा जो क्या करती है, अपने को ज्ञान देने, क्या मेरे प्यारे दोस्त, अपने को ज्ञान देने तक सीमित रहती है, उसको हम शिक्षा नहीं कह सकते हैं। अरविंद ने शिक्षा को अति व्यापक और गतिशील रूप दिया है, ठीक है। उन्होंने इसकी व्याख्या प्राचीन भारतीय परंपराओं के आधार पर की है। अरविंद जी का कहना है कि शिक्षा मानव के, क्या मेरे प्यारे दोस्त, शिक्षा मानव के मस्तिष्क और आत्मा का का की शक्तियों का निर्माण करती है, ठीक है। आगे लिखते हैं, यह ज्ञान चरित्र और संस्कृति का उत्कर्ष करती है, ठीक है। ये कौन बताते हैं? आपके अरविंद जी बताते हैं। आगे यहाँ पे शिक्षा के उद्देश्य के बारे में भी चर्चा की गई है। बताते हैं कि अरविंद ने शिक्षा के निम्नलिखित उद्देश्य बताए हैं। पहला बताया है कि बालक की शारीरिक शुद्धि करना और उसकी शरीर का पूर्ण तथा उत्तम विकास करना, ये क्या हो जाता है? आपका शिक्षा का उद्देश्य हो जाता है। दूसरा उद्देश्य बताते हैं बालक के चित्त संबंधित क्रियाओं, क्रियाशीलता, मतलब उसके जो चित्त संबंधित क्रियाशीलता है को समुन्नत करके उनके अंतःकरण, क्या मेरे प्यारे दोस्त, उनके अंतःकरण का विकास करना। तीसरा बताते हैं कि बालक की स्नायु शुद्धि, क्या मेरे प्यारे दोस्त, बालक की स्नायु शुद्धि, चित्त शुद्ध तथा मानस शुद्धि, क्या मेरे प्यारे दोस्त, चित्त शुद्धि तथा मानस शुद्धि करके उनकी इंद्रियों के उचित प्रयोग का विकास करना। चौथा नंबर बताते हैं यहाँ पर कि बालक की अभिरुचियों के अनुसार उनकी स्मृति, कल्पना, चिंतन, ठीक है, उसके बाद निर्णय शक्ति का विकास करके उनके, उनका, उसका मानसिक विकास करना, ठीक है, ये आपका चौथा बताते हैं। पांचवा उद्देश्य ये बताते हैं कि बालक की प्राकृतिक आदत, प्रा, प्राकृतिक आदतों और भावनाओं को शुद्ध और सुंदर बनाकर उनके आ, उसके हृदय का परिवर्तन करना और उनकी नैतिकता का विकास करना, ठीक है। छठा बताते हैं बालक की नैतिकता और प्रच्छन्न शक्ति, क्या मेरे प्यारे दोस्त, को पूर्ण पूर्णता की ओर अग्रसर करना और उनका आध्यात्मिक विकास करना। सातवां नंबर बताते हैं कि बालक को तथ्य संग्रह करने करने और निष्कर्ष निकालने का निकालने का प्रशिक्षण देना, उनकी तर्क शक्ति का विकास करना, ठीक है। आगे यहाँ पे पाठ्यक्रम के ऊपर भी चर्चा किए हैं ये लोग। बताते हैं पाठ्यक्रम के बारे में प्यारे दोस्त। पाठ्यक्रम के बारे में लिखते हैं मेरे प्यारे दोस्त कि अरविंद ने बालक की नैतिकता, क्या मेरे प्यारे दोस्त, नैतिक, भौतिक, मानसिक और आध्यात्मिक विकास करने के लिए शिक्षा के विभिन्न स्तरों पर पाठ्यक्रम के जो विषय निर्धारित किए हैं वह निम्न प्रकार से हैं, ठीक है। पहला बताते हैं प्राथमिक शिक्षा के बारे में, यहाँ पे बताते हैं मातृभाषा, ठीक है, अंग्रेजी, ठीक है, उसके बाद सामान्य विज्ञान, फिर बताते हैं सामाजिक अध्ययन, गणित और चित्रकला आदि चीज़ों को यहाँ पे सिखाना चाहिए प्राथमिक शिक्षा के अंतर्गत, ठीक है।
अब हम बात करते हैं माध्यमिक व उच्च माध्यमिक शिक्षा के अंतर्गत। तो यहाँ पे बताया गया है कि मातृभाषा, अंग्रेजी, फ्रेंच, गणित, सामाजिक अध्ययन, उसके बाद भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, जीव विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, ठीक है, स्वास्थ्य विज्ञान, उसके बाद भूगर्भ विज्ञान और चित्रकला आदि को सम्मिलित करना चाहिए, ठीक है। तीसरा बताते हैं यहाँ पे विश्वविद्यालय शिक्षा, इसमें बताते हैं कि भारतीय व पाश्चात्य दर्शन, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, ठीक है, सभ्यता का इतिहास, अंग्रेजी साहित्य, गणित, भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, विज्ञान का इतिहास, फ्रेंच साहित्य, ठीक है। उसके बाद बताते हैं अंतर्राष्ट्रीय संबंध, जीवन और विज्ञान, क्या मैं पहले दोस्त, जीवन और विज्ञान और विश्व एकीकरण के बारे में यहाँ पे आपको पढ़ना रहता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं शिक्षण विधियों के बारे में। तो शिक्षण विधियों के बारे में भी अरविंद शिक्षण, क्या मैं पहले दोस्त, अरविंद शिक्षण की क्रमिक विधि के पक्ष में है। क्या है मेरे प्यारे दोस्त, क्रमिक विधि के एक के बाद एक का जो है विकास करना चाहिए। यहाँ पे लिखते हैं इस विधि में जैसा कि आजकल है, बालक को एक समय में अनेक विषयों की शिक्षा नहीं दी जाती है, ठीक है। उसके लिए इसके विपरीत उसे केवल एक या दो विषयों की शिक्षा दी जाती है। वह जब वह इन विषयों का पूर्ण ज्ञान प्राप्त कर लेता है तब इसी प्रकार से उसे अन्य विषयों की शिक्षा दी जाती है, ठीक है। आगे लिखते हैं अरविंद ने अपनी क्रमिक शिक्षण विधियों को निम्नलिखित शिक्षण सिद्धांतों पर आधारित किया है, ठीक है। पहला क्या बताते हैं, करके सीखने पर बताते हैं कि जब बालक कोई चीज़ करके सीखता है तो वो हो जाता है। दूसरा बताते हैं बालक का सहयोग, ठीक है। तीसरा बताते हैं बालक बालक की स्वतंत्रता होनी चाहिए। चौथा बताते हैं प्रेम व सहानुभूति का प्रदर्शन होना चाहिए। छठा बताते हैं कि बालक की रुचियों का अध्ययन किया जाना चाहिए। छठा बताते हैं यहाँ पर कि शिक्षा का माध्यम जो है मातृभाषा होनी चाहिए। सातवां यहाँ पर बताते हैं बालक की बालक के निजी प्रयास व निजी अनुभव को प्रोत्साहन मिलना चाहिए। आठवां बताते हैं विषयों की प्रकृति के अनुसार बालक की शक्तियों का प्रयोग किया जाना चाहिए, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पे इस प्रकार श्री अरविंद उपयुक्त शिक्षण विधियों को शिक्षा के, क्या मेरे प्यारे दोस्त लिखते हैं, इस प्रकार अरविंद उपयुक्त शिक्षण विधियों को शिक्षा में प्रयोग के लिए सही मानते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं शिक्षक का स्थान क्या बताया उन्होंने, तो अरविंद के अनुसार शिक्षक शिक्षा में अध्यापक को निर्देशक निर्देशक पथ प्रदर्शक, क्या मैं प्यारे दोस्त, निर्देशक पथ प्रदर्शक और सहायक के रूप में कार्य करना चाहिए। वह मौन रूप से, क्या मैं प्यारे दोस्त, वह मौन रूप से बालकों की अभिरुचियों का अध्ययन करके और उन अभिरुचियों के अनुसार बालकों के लिए शिक्षा की सामग्री का संकलन, ठीक है, और प्रस्तुतिकरण करे, ठीक है। आगे लिखते हैं उसे स्वयं बालक को ज्ञान देने का प्रयास करना नहीं करना चाहिए और ना उन पर बाह्य ज्ञान ही ज्ञान को ही लादना चाहिए, ठीक है। मतलब कहते हैं ना तो वो खुद जो है ज्ञान देने का प्रयास करे खुद से और ना ही उसके ऊपर कोई बाहरी ज्ञान लादा जाए, ठीक है। आगे लिखते हैं उसे तो यह प्रयत्न करना चाहिए कि बालक अपनी अभिरुचियों के अनुसार ज्ञान का अर्जन करते हुए स्व शिक्षा के पथ पर अग्रसर हो सके, ठीक है। आगे लिखते हैं कि इस प्रकार अरविंद ने, क्या मेरे प्यारे दोस्त, इस प्रकार अरविंद ने अध्यापक को गौण स्थान दिया है, ठीक है। लिखते हैं अरविंद जी का कथन है कि अध्यापक निर्देशन का निर्देशक का निर्देशक या फिर स्वामी नहीं है। मतलब कहते हैं अध्यापक जो होता है वो निर्देशक या फिर स्वामी नहीं है। वो लिखते हैं वह सहायक और पथ प्रदर्शक है, ठीक है। लिखते हैं उसका कार्य सुझाव देना है, ना कि ज्ञान को लादना, ठीक है। वह लिखते हैं वह, वह वास्तव में छात्र के मस्तिष्क को प्रशिक्षित नहीं करता है, वह छात्र को केवल यह बताता है कि अपने ज्ञान के साधनों को किस, क्या मैं प्यारे दोस्त, किस प्रकार समृद्धि बनाए, क्या किस प्रकार समृद्ध बनाए, ठीक है। आगे लिखते हैं कि वह छात्र को सीखने की प्रक्रिया में सहायता व प्रेरणा देता है, वह छात्र को ज्ञान नहीं देता है, वह उसे बताता है कि वह अपने आप किस प्रकार ज्ञान प्राप्त करे। अरविंद के अनुसार बात करें तो उन्होंने बताया है कि एक अध्यापक को व्यक्ति की आत्मा को आगे बढ़ने वाला होना चाहिए। मतलब कह रहे हैं कि एक अध्यापक को क्या व्यक्ति की आत्मा को आगे बढ़ाने वाला होना चाहिए। यह कार्य वही व्यक्ति कर सकता है जिसे अध्यात्म, क्या मेरे प्यारे दोस्त, अध्यात्म विषय का स्पष्ट ज्ञान हो और जो योग की क्रिया में क्या हो मेरे प्यारे दोस्त, प्रशिक्षित हो। अरविंद ने अध्यापक को एक इसी रूप में देखना, देखना चाहते थे, ठीक है। वे स्वयं बहुत बड़े योगी थे। क्या थे मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे दोस्त, वो क्या थे, बहुत बड़े योगी थे स्वयं। थोड़ा बोलने में क्या होता है कि दिक्कत हो जाती है क्योंकि ऑफलाइन भी क्लासें चलती हैं तो बोलते बोलते एकदम हो जाता है ना कि अजीब सा होने लगता है, तो उस तरीके से इसीलिए अध्यापक को भी यह योगी बना देना चाहते थे, ठीक है। और इसीलिए क्या चाहते थे कि अध्यापक भी क्या बन जाए, एक योगी बन जाए, ठीक है। आइए बात करते हैं मेरे पास दोस्त शिक्षार्थी के स्थान के बारे में यहाँ पे बात करते हैं मेरे प्यारे दोस्त। क्या कहते हैं ये, शिक्षार्थी का भी स्थान, स्टूडेंट का भी स्थान बताया है। यहाँ पे बताते हैं अरविंद ने बालक को शिक्षा के प्रमुख स्थान दिया है। मतलब शिक्षा में क्या बताते हैं, मुख्य स्थान जो है बालक का दिया है। बताते हैं उनके विचारानुसार बालक का विकास उनकी प्रकृति, अभिरुचि, स्वभाव एवं धर्म के अनुकूल किया जाना चाहिए। वह शिक्षा बालक के लिए निरर्थक है जो पूर्व निर्धारित गुणों, आदर्शों, भावनाओं और विशेषताओं के अनुसार आयोजित की जाती है। लिखते हैं कारण यह है कि प्रत्येक बालक में व्यक्तिगत क्षमताएं एवं अभिलक्षण होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं, विलक्षणताएं होती हैं। आगे लिखते हैं यदि उनकी अवहेलना करके एक पूर्व सूची के अनुसार बालकों के में किन्हीं गुणों व आदर्शों को उत्पन्न करने का प्रयास किया जाता है तो वह कार्य, क्या मेरे प्यारे दोस्त, तो यह कार्य बालक के लिए क्या होता है, अन्यायपूर्ण एवं अहितकर, अहितकर होता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं अनुशासन के बारे में, तो लिखते हैं अरविंद के अनुसार शिक्षा के क्षेत्र में अनुशासन का बड़ा महत्व है। उनके विचारानुसार अध्यापक को बच्चों के साथ प्रेम एवं सहानुभूति का व्यवहार करना चाहिए। कठोरता से वास्तविक अनुशासन की प्राप्ति नहीं की जा सकती है। दंड को वह अमानवीय कृति कहते थे। क्या कहते थे मेरे प्यारे दोस्त, अमानवीय कृति कहते थे। बात करते हैं शिक्षा दर्शन का मूल्यांकन अब हम करते हैं, तो यहाँ पे लिखते हैं अरविंद ने अपनी शिक्षा दर्शन में मानव की आध्यात्मिक उन्नति पर बल, पर अधिक बल दिया है। प्रचलित शिक्षा के विभिन्न दोषों को देखकर अरविंद का हृदय क्षोभ से भर गया है, ठीक है। वो लिखते हैं उन्होंने नए सिद्धांत पर आ, आधारित शिक्षा का एक नया रूप अपने देशवासियों के सामने प्रस्तुत किया है। उनके अनुसार विदेशी शिक्षा पद्धति का अनुकरण करना भारतीय संस्कृति और परंपराओं के लिए हितकारी है। ठीक है, लिखते हैं उन्होंने भारत की वर्तमान तथा भावी आवश्यकताओं के अनुकूल शिक्षा के व्यवस्था की वकालत की है। लिखते हैं कि शिक्षा के क्षेत्र में धार्मिक शिक्षा, राष्ट्रीयता की शिक्षा तथा अंतर्राष्ट्रीयता की अंतर्राष्ट्रीयता की शिक्षा पर बल देकर अरविंद ने देश के वर्तमान और भविष्य के लिए तैयार करने का स्तुत्य प्रयास किया है। आज उनकी यही बात सभी को मान्य है। ठीक है, तो आई होप ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी। अगर क्लियर हुई तो फटाफट वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को जरूर प्रेस कर दो, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप उनसे लगातार लाभान्वित होते रहें। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं नए जोश नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।